डियर पेरेंट्स, कैसे हैं आप? जैसा कि आपको कल की ट्यूटोरियल वीडियो में ये बताया गया था कि आपको पीडीएफ में प्रोवाइडेड यूज़र आईडी और रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर का यूज़ करते हुए पेरेंट्स पोर्टल पर लॉगिन करना है और अपने बच्चे के यूज़र आईडी और अकाउंट के लिए Password सेट करना है। लेकिन अभी अभी प्राप्त सूचना के अनुसार telecom regulatory authority of India ने पैन इंडिया यानी पूरे भारतवर्ष में सभी प्रकार के ओटीपी मैसेजेस पे रोक लगा दी है, आंशिक रोक लगाई है, जिससे कि ओटीपी मैसेजेस या तो विलंब से डिलीवर हो रहे हैं या तो डिलीवर ही नहीं हो पा रहे हैं। तो इसलिए आपको जो प्रोसेस बताया गया था सेट Password, उसको अस्थायी रूप से अभी आप रोक दें। बिना Password सेट किए आप कैसे लॉगिन करेंगे, मैं ये आपको इस ट्यूटोरियल वीडियो में बताऊंगा। साथ ही साथ एक सूचना आपको और देनी है। जैसा कि मैंने बताया कि ओटीपी मैसेजेस या तो डिलीवर नहीं हो रहे हैं या तो बहुत विलंब से डिलीवर हो रहे हैं। आप में से बहुत से पेरेंट्स ऐसे होंगे जिनको ओटीपी मैसेजेस डिलीवर हो गए होंगे और आप लोगों ने अपना Password सेट भी कर लिया होगा। Password आपके द्वारा सेट नहीं होता है, Password सिस्टम के द्वारा ऑटोमेटिकली जनरेट होके आपको एसएमएस के रूप में भेजा जाता है। तो जिन भी पेरेंट्स को Password रिसीव हो चुके हैं वो तो अपना Password डाल के ही लॉगिन कर पाएंगे, और जिनको भी ओटीपी Password अभी रिसीव नहीं हुआ है वे इस प्रोसेस को रिपीट नहीं करेंगे और ना ही Password सेट करने की प्रक्रिया को अपनाएंगे। आप बिना Password डाले लॉगिन कैसे करेंगे, मैं इस ट्यूटोरियल वीडियो में आपको ये समझाऊंगा और साथ ही साथ ये भी दिखाऊंगा कि अगर आपने Password सेट कर लिया है तो आप लॉगिन कैसे करेंगे Password की सहायता से सहायता से। तो सबसे पहले हम फायरफॉक्स ब्राउज़र ओपन कर लेते हैं और जो हमारी स्कूल की वेबसाइट है यहाँ पे, हालांकि मैंने ओपन कर रखी थी पहले से, अपनी वेबसाइट ओपन करेंगे स्कूल की www.andps.in। Website के होम पेज के खुलते ही आपको पेरेंट्स लॉगिन पर क्लिक करना है और जो भी बच्चे का यूज़र आईडी जो कि आपको पीडीएफ फॉर्म में मिला है वो यूज़र आईडी आपको यहाँ पे टाइप करनी है और इस यूज़र आईडी से संबंधित जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है जो कि आपको उसी पीडीएफ में लिखा हुआ प्राप्त होगा वो यूज़र मोबाइल नंबर आपको यहाँ पे टाइप करना है। तो इस यूज़र आईडी के लिए जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है वो मैं यहाँ पे टाइप कर लेता हूँ।
लिए Password if any वाले सेक्शन में, जो कि ठीक नीचे है रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर के, इस सेक्शन में मैं कुछ भी टाइप Password टाइप नहीं करूँगा और सबमिट पे क्लिक कर दूँगा। अब आप देख लीजिए, जिन भी बच्चों ने, जिन भी पेरेंट्स ने अभी तक ओटीपी जिन्हें प्राप्त नहीं हुआ है और जिन्होंने ओटीपी वाला प्रोसेस नहीं किया है, उन्हें ओटीपी सेट Password वाले प्रोसेस को अभी नहीं करना है। ये जो नीचे ग्रीन कलर में सेक्शन है सेट Password, इस प्रोसेस को आपको अभी नहीं करना है, इस बात का आप ध्यान रखें। और आपको सिंपली अपना यूज़र आईडी और रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर डाल के सबमिट करना है। आप अंदर लॉगिन हो जाएँगे और जो भी आपका एग्ज़ाम कल डेमो होने वाला, डेमो एग्ज़ाम कल होने वाला है, उसको आप आसानी से दे पाएँगे। फॉर एन एग्ज़ाम्पल मैं एग्ज़ाम पे क्लिक, क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे आप दे, देख पाएँगे कि जो एग्ज़ाम कल होने वाला है वो आपको डिस्प्ले हो रहा है यहाँ पे, जो कि टाइम भी exam date nine three two thousand twenty one show हो रही है। स्टार्ट टाइम कल साढ़े दस बजे स्टार्ट होगा पेपर और एंड टाइम साढ़े ग्यारह बजे होगा स्टार्ट। तो ये अगर आप यहाँ पे कंटिन्यू टू एग्ज़ाम पे करेंगे तो यहाँ पे आपको शो करेगा कि exam starts after twelve hours forty minutes and twenty eight second and so on. तो ये पेपर कल आपका, कल बारह, अभी से लेके बारह घंटे बाद आपका ये पेपर शुरू होगा, उसके पहले आप ये पेपर दे भी नहीं पाएंगे। तो ये बहुत ही सिंपल प्रोसेस है, इसका आप ध्यान रखिएगा। सेट Password आपको नहीं करना है, ये बार बार मैं आपको रिपीट कर रहा हूँ। अच्छा, आपका एग्ज़ाम हो जाने के बाद आप सिंपली से साइन आउट कर सकते हैं। अच्छा, अब उन पेरेंट्स के लिए जिन्होंने अपना Password सेट कर लिया है या जिनके पास Password रिसीव हो चुका है सिस्टम के द्वारा, वो, वो, वो लोग कैसे लॉगिन करेंगे, एक प्रोसेस मैं ये भी बताता हूँ। फॉर एन एग्ज़ाम्पल एक अकाउंट है जिसके लिए Password सेट हो रखा है। अब मैं इस, इस अकाउंट के लिए अगर लॉगिन करता हूँ बिना Password डाले तो सबमिट करूँगा तो आप यहाँ पे आपको एक एरर मैसेज रिसीव होगा, Password रिक्वायर्ड। तो इस बात का विशेष ध्यान रखिए कि जिन भी पेरेंट्स का Password, जिन, जिन भी पेरेंट्स ने Password सेट कर लिया है वो बिना Password डाले लॉगिन नहीं कर पाएंगे। और जिन भी पेरेंट्स ने Password या ओटीपी रिसीव नहीं हुआ है या फिर Password नहीं सेट हो पाया है, वो बिना वो बिना Password डाले ही लॉगिन सबमिट करके लॉगिन कर पाएंगे और पेपर दे पाएंगे। अब मैं फॉर एन एग्जांपल यहाँ पे जो Password सेट हुआ था वो मैं टाइप करता हूँ और सबमिट करूँगा और तब मैं यहाँ से लॉगिन कर पा रहा हूँ। और यहाँ से जो भी एग्ज़ाम कल होने वाला है वो मॉक टेस्ट मुझे यहाँ पे शो कर रहा है। तो पेरेंट्स इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा कि आपको सेट Password वाली प्रोसेस अभी नहीं करनी है। Thank you so much.